गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं T S Meena, T S academy पर आपका स्वागत है। चलो ठीक है, आज स्टार्ट। कल अपन क्या निकाला था, वर्गमूल निकाला था, स्क्वायर करना सिखा था, ठीक है, दोनों स्टेप सीख लिए। आज अपन सीखेंगे ghanmul, ठीक है, आज अपन सीखेंगे ghanmul, ठीक है। तो ghanmul और क्यूब निकालना, ठीक है। तो किसी भी संख्या का ghanmul सबसे पहले अपने को एक से लेकर टेन तक का सभी का क्यूब याद होना, क्यूब याद होना, क्यूब याद होना चाहिए, ठीक है। तो एक का क्यूब कितना होगा, एक का क्यूब होगा एक, ठीक। दो का क्यूब कितना होगा, ये होगा आठ। तीन का क्यूब कितना होगा, ये होगा ट्वेंटी सेवन। चार का क्यूब कितना होगा, ये होगा सिक्सटी फोर, ठीक है। पाँच का क्यूब कितना होगा, ये होगा एक सौ पच्चीस। छः का क्यूब कितना होगा, ये होगा दो सौ सोलह। सात का क्यूब कितना होगा, ये होगा तीन सौ तैंतालीस। आठ का क्यूब कितना होगा, ये होगा पाँच सौ बारह। नौ का क्यूब कितना होगा, ये होगा सात सौ उनतीस। और टेन का क्यूब कितना होगा, टेन का क्यूब कितना होगा, तो ये होगा एक हज़ार, ठीक। ये तो सभी को याद होगा, ठीक है। इसी के बेस पे अपन निकालेंगे। कल अपन ने वर्ग सीख लिया था, इसके बाद में उस अपन ने अंडर रूट निकालना सीख लिया था, ठीक है, किसी भी संख्या का, ठीक। तो आज अपन सीखेंगे ghanmul निकालना, ठीक है, ghanmul निकालना। अपनी कोई भी संख्या है, जैसे अपने पास एक संख्या है आठ, तो इसका ghanmul कितना निकलेगा, इसका निकलेगा दो गुणित दो गुणित दो, यानी इसकी करनी में यहाँ तीन बैठा है। ghanmul निकालने की करनी में तीन बैठा है। पहले अपने कल सीखा था कि वर्गमूल निकालना, तो यहाँ भी दो था, तो अपन ने दो दो के जोड़े निकाले। आज यहाँ करनी में तीन बैठा है, इसलिए अपने को तीन तीन निकालने पड़ेंगे, तीन तीन के जोड़े, ठीक, तीन तीन के जोड़े, यानी यहाँ कितना एक जोड़ा बन रहा है, यानी यानी कुल मिला के यहाँ से एक बाहर आएगा, ठीक है, तीन जोड़ों में से एक ही बाहर आएगा, ठीक ठीक। जैसे अपन निकालते हैं, जैसे ये चौंसठ है भाई, इसका ghanmul निकालो, करनी में तीन बैठा है, यहाँ तीन बैठा है ना, इसीलिए इसका क्या है ghanmul निकालो। ghanmul कैसे निकलेगा, चार गुणित चार गुणित चार, ठीक है, तीन जोड़ा एक जोड़ा बन रहा, तीन तीन का एक जोड़ा बन रहा, तो एक जोड़े में से एक बाहर आ जाएगा, ठीक। वैसे अब जैसे ये तो अपने छोटी है भाई, ये तो अपन टेन तक कर लिया। अब टेन से ऊपर वाली संख्या का कैसे निकालते हैं, ठीक है, टेन से ऊपर वाली संख्या का कैसे निकालते हैं, जैसे मैंने मान लिया कि अपने पास कौन सी है सात सौ उनतीस, ठीक, ये है। अब ये अपन कैसे निकालेंगे, हाँ भाई इसका वर्ग ghanmul कैसे निकालेंगे, ठीक। तो इसका ghanmul निकालने के लिए अपनों को क्या करना पड़ेगा, इसका ghanmul निकालने के लिए अपनों को या तो ये मेथड है, कौन सी वाली, ये, अब इससे करते जाओ, जैसे ये कैसे जाएगा, तीन से, तीन से, तीन दूना छः, एक, तीन चौक बारह, तीन तिया नौ, फिर तीन से निकालो, तीन आठों चौबीस, ठीक, तीन एकम तीन, फिर तीन से निकालो, ये जाएगा सत्ताईस, फिर ये तीन से नाइन टाइम, ये जाएगा थ्री टाइम, और ये तीन से एक टाइम, ठीक। तो तीन तीन जोड़े चाहिए अपने को, ठीक है, तो तीन तीन जोड़े चाहिए तो कैसा बनेगा, ये आएगा तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन, यही है। कितना रहा, एक दो तीन चार पाँच छः, कितना, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो तीन तीन के जोड़े, क्योंकि अपने को ghanmul निकालना, तीन तीन के जोड़े तो यहाँ जोड़े कितने हैं, एक दो, तो दो तीन बाहर आ जाएगा, ठीक है, एक एक जोड़े में से बाहर आ जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा नौ। तो यानी क्यूब किसका, सात सौ उनतीस जो है, सात सौ उनतीस, इसका ghanmul कितना निकलेगा, नौ, ठीक। अब ये मेथड भी है अपने पास, चलो ठीक है, अपन ने देख लिया कि ये सात सौ उनतीस का अपन निकाल लेंगे ऐसे करके, ठीक है, एक एक स्टेप बाय स्टेप। अब अपन क्या करते हैं, अब अपन क्या करते हैं कि जैसे इससे सबसे बड़ी वाली संख्या अपन डिवाइड करते हैं, सबसे बड़ी संख्या निकालते हैं कि हाँ भाई चलो ठीक है, सौ से जैसे ऊपर ही ऐसे करके जैसे मैंने निकाल लिया, अपन सबसे बड़ी लेते हैं जैसे सत्रह सौ अट्ठाईस, इसका निकालते हैं। तो इसका कैसे निकालें, ऐसे ही करते हैं, इस मेथड से तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, पेज पूरा बढ़ जाएगा और टाइम भी ज़्यादा वेस्ट होगा। अपने को कंपटीशन के लिए इसको शॉर्ट फॉर्म बनाना पड़ेगा। सबसे पहले अपन क्या करते हैं कि इसका तीन अंक देखते हैं पीछे से, भाई ghanmul निकाल रहे हैं ना, तो तीन अंक पीछे से देखते हैं। तो ये संख्या देखो भाई आठ जो अपने को दिख रहा है, या ऐसी संख्या देखो कि किसका ghanmul करने पर इकाई अंक आठ आ रहा है, ठीक है। तो एक किसका ghanmul करने पर इकाई अंक आठ आ रहा, तो अपन एक से लेकर टेन तक लिख लिया है, तो अपन देखें किसका इकाई अंक, यानी एक का क्यूब करेंगे तो एक ही आ रहा, दो का क्यूब करेंगे तो आठ, यानी दो का क्यूब करूँगा तो आठ आ रहा मेरा इकाई अंक, ठीक ठीक है। अब देखो जब अपन ने ये देख लिया है तो अपने को क्या देखना है, अगली संख्या तीन तो अपन ने देख लिया तीन अंक, तो अब एक देखना है। तो एक जो संख्या ये किसके बीच में आ रहा है, एक और दो के बीच में, तो अपने को छोटी संख्या लेनी है एक, ठीक है। अब एक को देखना है, छोटी संख्या लेनी है एक, ठीक। तो यह किसका होगा, एक, ये किसका होगा, बारह का, कितना हो गया एक, ये बारह, यानी सबसे पहले अपन ने देख लिया कि ये किसका क्यूब करने पर आ रहा है, दो का क्यूब करने पर आ रहा है आठ, और यह एक जो है, जो एक संख्या बची ये किस किस की, एक और दो के बीच में, यानी आपने छोटी संख्या एक लेनी, तो यह बारह का क्यूब होगा सत्रह अट्ठाईस, ठीक है, किसका होगा, बारह का क्यूब होगा सत्रह अट्ठाईस, इसका वर्गमूल निकलेगा बारह, ठीक ठीक है। अब देखो, अब आगे चलते हैं, अब अपन देखते हैं कि जैसे अपन देखते हैं इससे एक संख्या और बड़ी लेते हैं, चलो चलो ठीक है, अपन लेते हैं कि नौ हज़ार, नौ हज़ार, सॉरी इक्यानवे हज़ार एक सौ पच्चीस, ठीक, अपन इससे भी बड़ी संख्या लेते हैं। चलो इसका ghanmul निकालते हैं, ये करनी में बैठा थी, इसका ghanmul निकालते हैं। ठीक, तो अपने को पीछे से तीन संख्या लेनी, पीछे से तीन संख्या ले ली मैंने। अब देखो, अब ये करके देखो कि पाँच जो है किस संख्या का ghanmul करने पर इकाई अंक पाँच आ रहा है। ये करके देखना पड़ेगा ना कि भाई अपनी जो संख्या है किस संख्या का ghanmul करने पर, किस संख्या का ghanmul करने पर इकाई अंक पाँच आ रहा है, यानी पाँच का ghanmul का, सॉरी पाँच का क्यूब करने पर इकाई अंक कितना पाँच आ रहा है। तो पाँच का इकाई मैंने लिख लिया ये पाँच, यानी पाँच का क्यूब करने पर इकाई अंक पाँच पाँच आ रहा है। ठीक है, ठीक। अब अपने पास दो सौ इक्यानवे बचा है, तो अब ये देखो इक्यानवे किस किस के बीच में आ रहा है। इक्यानवे जो है यह चार और पाँच के बीच में आ रहा है, तो अपने को कौन सी संख्या लेनी है, ये लेनी है चार। तो यह पैंतालीस का क्यूब है, यह पैंतालीस का क्यूब होगा। ठीक, तो यह क्यूब पैंतालीस का होगा, तो क्या होगा इक्यानवे एक सौ पच्चीस। ठीक ठीक ठीक, तो ये क्यूब किसका होगा, पैंतालीस का क्यूब, तभी तो पैंतालीस, तो इसके बराबर क्या आएगा। तो अपना क्वेश्चन था कि under root nine one one two five इसका ghanmul कितना निकलेगा, इसका निकलेगा पैंतालीस। ठीक है, इसका कितना निकलेगा पैंतालीस। चलो ठीक है, अपन और एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, अपन और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अपन निकालते हैं, चलो ठीक, अपन निकालते हैं, इससे थोड़ी और बड़ी संख्या लूँ, तो इससे बड़ी संख्या ली मैंने दो लाख <clears throat> यानी इक्कीस हज़ार नौ सौ बानवे, अपन ने ये संख्या ली। ठीक, इसका ghanmul निकालते हैं, इसका ghanmul निकालते हैं। तो मैंने क्या बताया, अपने को तीन अंक लेनी पीछे से, ठीक, पीछे से तीन अंक लेना, और यह देखना है कि दो जो हैं यह किस संख्या का, दो जो हैं ये किस संख्या का, किस संख्या का क्यूब करने पर पीछे दो आ रहा है, इकाई अंक आ रहा है। तो देखो यहाँ मैं दिखा देता हूँ एक बार तुम्हें, दो जो है ये किस संख्या का ghanmul करने पर इकाई अंक आ रहा है। तो देखो एक का तो नहीं आ रहा, दो का भी नहीं आ रहा, तीन का भी नहीं आ रहा, चार का भी नहीं आ रहा, पाँच का भी नहीं आ रहा, छः का भी नहीं आ रहा, सात का भी नहीं आ रहा, आठ का, आठ का क्यूब करने पर पीछे इकाई अंक दो आ रहा है। तो अपन यहाँ पे क्या लिख लेंगे, अपन यहाँ लिख लेंगे कि आठ। ठीक ठीक है। अब अपने पास संख्या क्या बची, इक्कीस। अब इक्कीस जो है यह किस किस के बीच में आ रहा है, ठीक है, इक्कीस जो है यह किस किस के बीच में आ रहा है, इक्कीस जो आ रहा है अपना ये दो और तीन के बीच में। ठीक है, दो और तीन के बीच में। तो अपने को छोटी संख्या लेनी है, दो का क्यूब आठ होता है और तीन का क्यूब सत्ताईस होता है, यानी इक्कीस जो है दो और तीन के बीच में। तो अपने को यहाँ से क्या छोटी संख्या लेनी है दो। ठीक, तो ये कितना हो गया अट्ठाईस का क्यूब कितना होता है इक्कीस नौ सौ बानवे बावन। ठीक है, ठीक है, तो इस संख्या का इसका ghanmul कितना निकलेगा अट्ठाईस, कितना निकलेगा अट्ठाईस। ठीक, अपन क्या करते हैं आगे और संख्या देखते हैं। ठीक है, और संख्या देख लेते हैं। चलो एक, एक आध एग्जाम्पल और करते हैं। ठीक, ठीक है, अपन करते हैं, अपन करते हैं, जैसे मैंने एक संख्या ले ली है उनासी हज़ार पाँच सौ सात, ठीक, इसका ghanmul निकालो, इसका निकालते हैं ghanmul कितना, तो अपने पीछे से तीन संख्या ले ली है इसका। देखो सात किस संख्या का क्यूब करने पर आता है, तो एक का क्यूब कितना होता है वन, दो का क्यूब कितना होता है आठ, और तीन का क्यूब कितना होता है सत्ताईस, यानी तीन इकाई अंक, तीन का क्यूब करने पर इकाई अंक कितना सात आ रहा है, ठीक है, तीन ले, ले लिया मैंने। अब बचा क्या है उनासी। अब उनासी किस किस के बीच में आता है भाई, उन्नासी किस किस के बीच में आता है, तो उन्नासी आएगा, उनासी आएगा अपने एक तो चार और पाँच, चार का क्यूब कितना चौंसठ, पाँच का कितना एक सौ पच्चीस, तो यह चार के बीच में आएगा, है ना। तो अपने को यहाँ पे कौन सा लेना है, छोटे वाला चार लेना है, तो यह आएगा फोर्टी थ्री, इसका क्यूब आएगा कितना आएगा seventy nine thousand five hundred seven, ठीक है, ठीक है। तो ये इसका रूट कितना निकलेगा फोर्टी थ्री, कितना निकल गया फोर्टी थ्री, ठीक है। आगे और देख लेते हैं, एक आध एग्जाम्पल और देख लेते हैं। चलो ठीक है, चलो ठीक है। अब अपने ये तो दो दो अंक वाले ले, चलो ठीक है, अपन देखते हैं कि एक इससे भी बड़ी संख्या निकालते हैं, ठीक है, जो किसी तीन अंकों का क्यूब हो, ठीक। तो अपन ने ले लिया ghanmul, ये आएगा one four eight one five four four, ठीक, इसका ले लिया, ठीक। अब देखो यहाँ तो कितनी बड़ी तीन ले रहे थे, फिर यहाँ पे चार बची, तो कोई बात नहीं, अपन क्यूब निकाल रहे हैं ना, तो पीछे अपने को तीन ही लेना, आगे जो बची संख्या इसका सबसे बाद में हिसाब करेंगे, पीछे वाली संख्या। तो ऐसी कौन सी संख्या जिसका क्यूब करने पर इकाई अंक चार आया है, ठीक है, चार, तो चार का क्यूब कितना होता है चौंसठ, चार का क्यूब चौंसठ होता है, यानी कुल मिला के यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी चार, इसका क्यूब करने पर इकाई अंक कितना है चार, ठीक है। अब अपने पास कौन सी संख्या बची चौदह इक्यासी बची ना। तो अपन ने लिखा था, देखो अपन ने लिखा था ना कि एक हज़ार का क्यूब, तो सौ का, दस का क्यूब एक हज़ार, तो अपन इससे बड़ी ले लो, ग्यारह का क्यूब कितना आएगा, ग्यारह का क्यूब आएगा तेरह सौ इकतीस, और बारह का क्यूब कितना आएगा, बारह क्यूब आएगा सत्रह अट्ठाईस, ठीक। तो अपना कौन किसके बीच में आ रहा है चौदह इक्यासी किसके, ग्यारह और बारह के बीच में, तो अपन यहाँ पे क्या ले लेंगे छोटी वाली संख्या ग्यारह, यानी इस एक सौ चौदह का क्यूब आपका क्या बनेगा चौदह इक्यासी पाँच चार चार, तो इसका ghanmul कितना निकलेगा, इसका ghanmul निकलेगा आपके एक सौ चौदह, ठीक, कितना निकलेगा एक सौ चौदह, ठीक, ठीक है। अब अपन आगे, अब अपन ने क्यूब निकालना सीख लिया, अब अपन कैसे निकालते हैं इनका किसी भी संख्या का क्यूब कैसे निकालें, अपन ने ghanmul निकालना सीख लिया, तो अब क्या निकलें, अब अपन क्यूब निकालना सिखाते हैं, ठीक है, ठीक, ठीक है। तो अपन क्यूब करना सीखते हैं किसी भी संख्या का, ठीक है, ठीक। अब देखो अपन ने ghanmul निकाल लिया, अब अपन क्या करते हैं क्यूब निकालना सीखते हैं कि किसी भी संख्या का क्यूब निकालते हैं, ठीक, ठीक है, क्यूब निकालते हैं, ठीक, ठीक है। तो आगे देखो, अब देखो जैसे अपने पास कोई सी भी संख्या है, अपन छोटी संख्या लेते हैं, जैसे कोई सी मेरे पास ट्वेल्व है, ठीक। अब इसका क्या क्यूब क्यूब निकालते हैं, तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले अपने को कुछ नहीं करना है, इस संख्या का इसका क्यूब निकाल देते हैं, दो का इसका क्यूब निकालते हैं। अब अपने को क्या क्यूब निकालने तो तीन संख्या चाहिए, इस संख्या को तीन बनाओ, एक ज़ीरो ज़ीरो बढ़िया हो गया, एक दो तीन, तीन हो गई, ठीक। अब इस एक का भी क्यूब कर देते हैं, इस एक का भी क्यूब कर दो, एक का क्यूब कितना आएगा वन, ठीक ठीक है। अब देखो, अब इसका मल्टीप्लाई करो, इसका क्यूब करो, सॉरी इसका मल्टी वन का मल्टीप्लाई में टू, टू, टू का मल्टीप्लाई में थ्री किया तो छः, कितना हो गया। अब देखो, अगर अगली स्टेप में क्या करते हैं कि एक का मल्टीप्लाई करो दो में, दो का मल्टीप्लाई करो इस तीन में, और इस पूरे में मल्टीप्लाई कर देते हैं जो बीच वाली संख्या पूरी बारह का, तो कितना आया, एक में दो का किया दो, दो में छः, बारह छंग बहत्तर, एक संख्या छोड़ के अपने को बहत्तर ऐसे लिखना है, ठीक है। ऊपर से इनको जोड़ दो आठ, इनको जोड़ो दो, ये कितना सात और ये कितना एक, यानी सत्रह अट्ठाईस, ये किसका क्यूब होता है, बारह का क्यूब। तो बारह का क्यूब कितना आएगा, बारह का क्यूब कितना आएगा, सत्रह अट्ठाईस। देखो वो थोड़ा शो नहीं हो रहा था, अब हो रहा है ना। तो इसको निकालने का तरीका मैंने बताया ना, क्यूब इस सबसे पहले दो का क्यूब कर दिया, आठ आया। अब अपने को तीन संख्या बनानी, तो मैंने जीरो जीरो करके तीन संख्या बना ली, ठीक ठीक है। उसके बाद में इस एक का क्यूब भी कर दिया, एक का क्यूब किया तो एक, ये लिख दिया। अब अपने को क्या करना है अगले स्टेप में, इस एक का मल्टीप्लाई इस दो में करो, दो का मल्टीप्लाई तीन में करो, ठीक। एक का मल्टीप्लाई दो में किया, दो का मल्टीप्लाई तीन में किया, और इस पूरे में मल्टीप्लाई इस अंदर वाली संख्या पूरी का बारह कर दिया, तो कितना आया, एक का मल्टीप्लाई दो, तो दो एकम दो एकम दो, दो तिया छः, बारह छंग बहत्तर, बहत्तर लिख दिया। लिखने का तरीका, इस एक संख्या को छोड़ दो, उसके बाद में अपने बहत्तर लिख दो, इन सभी को अब ऐड कर दो। इसमें ऐड किया आठ, फिर दो, फिर सात, नहीं ये एक, यानी सत्रह अट्ठाईस बारह का क्यूब होता है। एक ये मेथड है, ठीक है। अब अपन देखते हैं, ये बहुत आसान मेथड है, मतलब सारी मेथड में सबसे आसान यही है, ठीक। अब आगे देखो, अब अपन आगे करते हैं, ठीक, आगे करते हैं, किसी भी संख्या का निकाल लेते हैं, ठीक, किसी भी संख्या निकाल, जैसे अपन ने अभी तो बारह का निकाला, ठीक है। अब बारह का निकालते हैं तो इसके बाद में अपन क्या करते हैं, चलो ठीक है पच्चीस का क्यूब निकाल लेते हैं, ये पच्चीस का क्यूब, ठीक, इसका क्यूब निकालते हैं। सबसे पहले वही मेथड क्या करें, सबसे पहले क्या करते हैं, इस पाँच का क्यूब कर देते हैं, पाँच का क्यूब कितना होगा, एक सौ पच्चीस। देखो अब यहाँ तो ऑलरेडी है भाई, वहाँ अपने को तीन संख्या बनानी पड़ रही थी, ठीक है, यहाँ अपने को तीन संख्या बनानी पड़ रही थी, ठीक, यहाँ पे क्या है, तीन संख्या बनानी पड़ रही थी, तो अपने जीरो जीरो लगा था, लेकिन यहाँ तो पहले से ही तीन संख्या बन गई, कोई बात नहीं, ठीक। अब पाँच का क्यूब बना दिया, अब इस दो का भी क्यूब बनाओ, तो ये दो का क्यूब कितना होगा, आठ, ठीक है, ठीक। अब देखो अगली प्रोसेस में मैंने क्या बताया था, इस दो का मल्टीप्लाई पाँच में करो, पाँच का मल्टीप्लाई इस तीन में करो और इस पूरे का मल्टी, इस अंदर वाली पूरी संख्या का मल्टीप्लाई कर दो। कितना आया, पाँच दूना दस, दस या तीस, और कितना होगा, तीस में पच्चीस का किया तो कितना होगा, पच्चीस या पचहत्तर, यानी सात सौ पचास। अब इस सात सौ पचास को यहाँ एक संख्या संख्या छोड़ के लिख दो, ये कितना आएगा, ज़ीरो, ये पाँच, ये सात, सभी को ऐड कर दो, ये कितना है पाँच, ये दो, ये छः और ये कितना पंद्रह, यानी पंद्रह छः सौ पच्चीस। किसका क्यूब होता है, ये पच्चीस का क्यूब। पंद्रह छः सौ पच्चीस किसका होता है, पच्चीस, है ना आसान। सबसे इजीली मेथड यही है। क्या सबसे इजीली मेथड यही है। अब आगे देखो अपन क्या करते हैं, ठीक है, अब आगे और देख लेते हैं, आगे और देखते हैं किसका निकालते हैं। चलो ठीक है, इससे थोड़ी बड़ी ले लें, यानी सैंतीस का निकाल लेते हैं। ठीक, सैंतीस का जैसे जैसे बढ़ी जाएगी थोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें, कोई बात नहीं है ना। अब इसका क्यूब निकालते हैं, इसका क्यूब कैसे आएगा, मैंने क्या कहा था पहले इस इकाई अंक का क्यूब निकालो, कितना आएगा, सात का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस, यही आएगा। तो अपने तीन संख्या बना, तीन बन गए ऑलरेडी। ठीक है, अगर नहीं हो तो जीरो जीरो करके तीन संख्या बना लो, फिर तीन का, इस तीन का क्यूब निकालो, कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन, यही आएगा। ठीक है, ठीक। अब आगे देखो अपन क्या करते हैं, अब अगली स्टेप में क्या करते हैं, तीन का मल्टीप्लाई सात में, सात का मल्टीप्लाई तीन में, देखो इस तीन का मल्टीप्लाई सात में, सात का मल्टीप्लाई तीन में, और इस पूरे का होल मल्टीप्लाई कितना आएगा, थर्टी सेवन। ठीक है, इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, तीनों का मल्टीप्लाई करें तो देखो तीनों का मल्टीप्लाई करें तो ये आएगा, मैंने अभी निकाल लिया इसका थ्री थ्री वन, ये आ रहा है। इसको लिखने का तरीका एक एक संख्या छोड़ के लिखो, ये आएगा एक, फिर तीन, फिर तीन, फिर ये दो, ठीक है, ये आएगा। ठीक, ये दो है ना, तो अब इन सभी को जोड़ दो, तीन चार ने एक पाँच, तीन ने तीन छः, सात ने तीन दस, ये कितना आएगा, दो ने दो चार ने एक पाँच, कितना आ रहा ये, यानी ये संख्या आएगी सैंतीस का क्यूब, सैंतीस का क्यूब। ठीक है, ठीक है, अब इजीली निकाल लोगे, इसीलिए ऐसे ही करके सारी मेथड बन तुम निकाल लो। ठीक है, किसी भी संख्या का ऐसे इस मेथड से इजीली निकल जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो अब देखो आगे कोई सी संख्या निकालूं, ठीक है, इसका निकल जाएगा ना इजीली। तो अब अगर और भी निकालना है तो और भी बता दूं। देखो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं निन्यानवे का, इसका भी क्यूब निकालते हैं, इसका क्यूब निकालूंगा कितना होएगा, सात सौ उनतीस, ऑलरेडी कितनी तीन संख्या बन गई। ठीक है, तो आप जीरो लिखने की ज़रूरत नहीं, इसका भी क्यूब निकालूंगा कितना, सात सौ उनतीस, यही आएगा, यही आएगा ना। चलो ठीक है, अगली प्रोसेस में क्या करना है, इस नौ का मल्टीप्लाई, इस नौ का मल्टीप्लाई नौ में करना है, फिर इसके बाद में इस तीन में करना है, और फिर इस पूरे का मल्टीप्लाई निन्यानवे में करना है। ठीक, तो इसका कितना आएगा, इसका आएगा इसका आएगा चौबीस ज़ीरो फाइव सेवन। कितनी आई? चौबीस ज़ीरो फाइव सेवन। ये मैंने करके देख लिया था, है ना, मैंने करके देख लिया था। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप करके देखना आराम से, ठीक। तो एक संख्या छोड़ के लिखो, ये आएगा सात, ये आएगा पाँच, ये आएगा ज़ीरो, ये आएगा चार, ये आएगा दो, ठीक। इन सभी को जोड़ दो, नौ दो न सात नौ, ये सात न पाँच बारह, कैरी कितना वन, फिर दस की जीरो, यहाँ कितना बनेगा तीन न चार सात, और ये आएगा नौ, ठीक है। कितना आएगा? नौ लाख सत्तर हज़ार दो सौ निन्यानवे। ये किसका? निन्यानवे का क्यूब आएगा। किसका आएगा? निन्यानवे का क्यूब आएगा, ठीक है। तो मेथड पसंद आई, चैनल को लाइक शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। और अगर आगे जो है अपन ऐसा कल से है ना, कल से क्वेश्चन बनाऊंगा इसी के दो, ये दो दूसरा पार्ट हो गया। पहला पार्ट भी मैंने वर्गमूल निकालना सिखाया था, उस स्क्वायर करना सिखाया था, इसमें ghanmul निकाला, इसके बाद में इसमें क्यूब निकालना सिखाया। चलो ठीक है, है ना, तब तक के लिए थैंक यू. अगला पार्ट फिर कल से लूँगा, है ना। Thank you everyone.